Hello everyone, this is Mamta Samria Khandelwal and you are watching MSKchemistry.
हमारा अगला काम क्या है कि भाई ये जो तीनों मेटल हैं, एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, इनकी आपस में रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या है। तो हमने Metals की किससे रिएक्शन देख ली, ऑक्सीजन के साथ देख ली और वाटर के साथ देख लिया हमने। अब किसके साथ देखेंगे हम, acids के साथ। मतलब आप ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि जब मेटल acids के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस देते हैं, लेकिन क्या सारे मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं एसिड के साथ? नहीं, सारे मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस नहीं निकालते हैं। तो इसको अब हमें स्टडी करना है। यहाँ पे देखिए मेटल की रिएक्शन जब डाइल्यूट एसिड से हो रही है तो सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकलते हैं। But do all metals react in the same manner? No, सारे मेटल इसी तरीके से रिएक्ट नहीं करते हैं। देखिए collect all metal sample except sodium and potassium again, क्योंकि ये एसिड के साथ वॉयलेंटली रिएक्ट करते हैं इसलिए हमें इनको स्टडी नहीं करना है। वैसे भी ये साबित हो चुका है कि ये हाईली रिएक्टिव मेटल है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि बाकी के जो Metals हैं उनको टेस्ट ट्यूब में डाइल्यूट HCl के साथ रिएक्ट करवाते हैं, ठीक है। और जो observe the rate of formation of bubbles carefully, तो जो जितना ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो उतने ज़्यादा बबल्स बनाएगा। Which metal reacted vigorously with dil-, dilute hydrochloric acid and which metal did you record the highest temperature? क्योंकि जब मेटल के साथ इनकी जो रिएक्शन, मेटल की HCl के साथ जो रिएक्शन होती है वो एक्सोथर्मिक होती है, इसलिए टेम्परेचर राइज होता है। तो अब हम इनकी मेटल का reactivity series बना देते हैं। तो देखिए मेटल का जो एक्चुअल में reactivity series होता है वो ये होता है, और ये आप याद रख लीजिए बच्चों। इसमें ये तो आसान है, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, है ना, ये एस ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं, तो ये याद रखना आसान है। और ये जो मीडियम रिएक्टिविटी वाले हैं वो है ये aluminium, zinc, iron, lead and, और ये जो नीचे वाले जो मेटल हैं copper, mercury, Ag and AU, ये लीस्ट रिएक्टिव है। तो ये रिएक्टिविटी ऑर्डर आप देख सकते हैं। अब ये देखिए सेंटर में हाइड्रोजन है, हमको क्या ध्यान रखना है कि इससे ऊपर वाले ये जो मेटल हैं ये एसिड से रिएक्ट करेंगे और एसिड से रिएक्ट के बाद ये क्या निकालेंगे, हाइड्रोजन गैस। लेकिन ये जो नीचे वाले मेटल हैं ये एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कॉपर, मर्क्यूरी, सिल्वर एंड गोल्ड ये एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं, और नहीं करते हैं तो हाइड्रोजन गैस भी नहीं निकालते हैं। तो हम क्या देखते हैं कि जो magnesium, aluminium, zinc and iron ये डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ क्या करते हैं, रिएक्शन करते हैं। तो अब इनकी हम इक्वेशन लिख देते हैं, इक्वेशन लिख देते हैं। मैग्नीशियम की इक्वेशन एच सी एल के साथ क्या होगी, M G C L two plus H two, ये मैग्नीशियम के साथ हो गई। अगर तो ये देखिए एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम की रिएक्शन लिख देते हैं हम, A L plus H C L, तो यहाँ पे बनेगा A L C L three plus H two. Balance कर देते हैं, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे टू, यहाँ पे भी टू और यहाँ पे आएगा थ्री एच टू। ये एल्यूमिनियम के साथ हो गई। अब हम जिंक के साथ लिख देते हैं Z N plus twice H C L, it will be Z N C L two plus H two. Iron के साथ लिखते हैं F E plus H C L, तो यहाँ पे क्या बनेगा F E C L three, तो ये हमें यहाँ पे लेना पड़ेगा सिक्स एच सी एल और यहाँ पे लेना पड़ेगा, यहाँ पे आएगा एच टू, तो यहाँ पे आएगा two F E C L three और यहाँ पे आप लेंगे टू एफ ई और ये हो जाएगा आपका थ्री एच टू। इस तरीके से ये हमें बैलेंस करनी होगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि magnesium, aluminium, zinc and iron ये डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड और dilute H two S O four, H two S O four के साथ भी ये रिएक्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन ये जो Metals हैं, hydrogen gas is not evolve when a metal react with nitric acid, मतलब डाइल्यूट एच सी एल और dilute H two S O four के साथ तो रिएक्शन हो रहा है, एच सी एल और एच टू एस ओ फोर के साथ तो हाइड्रोजन गैस निकलेगी, लेकिन एच एन ओ थ्री के साथ हाइड्रोजन गैस नहीं निकलेगी। तो ऐसा क्यों, तो उसको समझ लेते हैं हम। Because N H N O three is a strong oxidising agent. तो जो हाइड्रोजन गैस निकलती है ना, ये क्या करता है, उसको वाटर में कन्वर्ट कर देता है और खुद किस में कन्वर्ट हो जाता है, any oxide of nitrogen, N two O, N O, N O two, nitrogen के कई तरीके के ऑक्साइड्स होते हैं। तो ये हमें याद रखना है, एच एन ओ थ्री के केस में जो हाइड्रोजन निकलेगी वो वाटर में कन्वर्ट हो जाती है, लेकिन मैग्नीशियम और manganese M G and M N react with very dilute H N O three to evolve H two. तो ये एक्सेप्शन हो गए आपके एम जी एंड एम एन, जो कि किसके साथ रिएक्ट करते हैं, डाइल्यूट एच एन ओ थ्री के साथ। तो हमेशा बच्चों ध्यान रखिए, ये जो एक्सेप्शंस होते हैं ना केमिस्ट्री में, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि जो rate of formation of bubbles हैं Was the fastest in the case of magnesium. तो मतलब ये जो Metals हैं इनका रिएक्टिविटी ऑर्डर हमारे पास आ गया है। ये किससे प्रूव हुआ? रिएक्शन विद acids. और मैग्नीशियम से ज़्यादा मतलब सोडियम और पोटेशियम हाईली रिएक्टिव हैं और बीच में आने वाले कौन से हैं? सोडियम और पोटेशियम, ये हाईली रिएक्टिव हैं पहले, और ये है ये बीच वाले, उसके बाद आता है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन हम रिएक्टिविटी सीरीज में सेंटर में रखते हैं और इसके नीचे आते हैं आपके कॉपर, ए जी, ए यू, है ना। ये जो हैं ये मेटल हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट, मतलब ये मेटल के साथ, ये एसिड के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस नहीं निकालते हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट कंक्लूजन हमें ये मिला है रिएक्टिविटी सीरीज़ के लिए, ये मेटल की रिएक्टिविटी सीरीज़ हमें यहाँ पे मिल गई है इन, इन Metals के रेस्पेक्ट में। एक्वारेजिया के बारे में समझ लेते हैं, ये क्या होता है, इसे हम रॉयल वाटर कहते हैं। ये थ्री इज टू वन के रेशो में क्या होता है, concentrated H C L and concentrated nitric acid, जब इनको मिलाया जाता है तो एक्वारेजिया बनता है। और जो aqua regia is a highly corrosive fuming liquid, it is one of the few reagent that is able to dissolve gold and platinum. आपने कभी देखा होगा कि कुछ कुछ जब हम जूलर को अपनी, अ, ज्वेलरी क्लीन करने के लिए देते हैं गोल्ड की, तो बाद में जब वो हमें मिलती है तो उसका वेट कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो एक्वारेजिया में उनको डिजोल्व करते हैं, जिससे कुछ गोल्ड के एटम्स है ना उसमें से निकल जाते हैं, और जब वो ऊपर के एटम्स निकल जाते हैं तो नीचे का जो शाइनी सरफेस, शाइनी जो लस्टर होती है वो हमें गोल्ड की फिर से दिखने लग जाती है। एक्टिविटी 3.12, यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के कॉन्सेप्ट को। तो ये बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है कि कोई भी जो मोर रिएक्टिव मेटल होता है, ये एक ऐसा है मोर रिएक्टिव, ठीक है, और रिएक्टिविटी सीरीज मैंने आपको बताई दी है अभी। जब ये किसी लेस रिएक्टिव मेटल के सॉल्ट सॉल्यूशन से जब ये रिएक्ट करता है तो क्या होता है, ये उसको डिस्प्लेस कर देता है। तो अब ये जो बी का जो सॉल्ट सॉल्यूशन है ये मेटल फॉर्म में आ जाएगा, एलिमेंटल फॉर्म में आ जाएगा, और ए क्या बना लेगा, सॉल्ट सॉल्यूशन। तो इसको हम कहते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। अब जैसे कि हमने रिएक्टिविटी सीरीज में देखा, यहाँ पे जो कॉपर है और गोल्ड है, तो कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, कॉपर। तो ये जो आयरन नेल है, ये आयरन नेल, आयरन ज़्यादा रिएक्टिव कौन है, आयरन। तो आयरन जब रिएक्ट करेगा किससे, कॉपर सल्फेट से, तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी, क्योंकि iron is more reactive than copper. और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन से हमें क्या मिलने वाला है, F E S O four plus C U, ये हमने chapter 2 में भी इसको डिस्कस किया है। तो क्या हो रहा है, लेस रिएक्टिव मेटल के सॉल्ट सॉल्यूशन से उस मेटल को डिस्प्लेस किया जा रहा है, that's why this is the displacement reaction. और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का की कॉन्सेप्ट ये है कि आपको Metals की रिएक्टिविटी सीरीज पता होना चाहिए।
तो बेसिकली हमें क्या समझना है कि जो मेटल है ये कैसी होनी चाहिए, मोर रिएक्टिव, मोर रिएक्टिव, ठीक है। और जब ये सॉल्ट सॉल्यूशन बी से रिएक्ट करती है तो सॉल्ट सॉल्यूशन ऑफ ए बनता है और मेटल बी बनता है। सो मेटल, ज़्यादा रिएक्टिव मेटल जब अपने किसी कम रिएक्टिव मेटल के सॉल्ट सॉल्यूशन से रिएक्ट करती है तो वो उसको उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से डिस्प्लेस कर देती है एलिमेंटल फॉर्म में, यानी कि मेटल फॉर्म में। पे आप ये रिएक्टिविटी सीरीज देख सकते हैं, ये आपको याद रखनी है। ये सेंटर में हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, इससे ऊपर वाले मेटल एसिड से रिएक्ट करेंगे और हाइड्रोजन गैस निकालेंगे, और जो नीचे वाले मेटल हैं ये हाइड्रोजन गैस नहीं निकालेंगे एसिड के साथ रिएक्ट करके। तो बेसिकली केमिकल रिएक्टिविटी का ये ऑर्डर कहाँ से आया? एयर के साथ रिएक्शन से हमने देखा, वाटर के साथ रिएक्शन से और एसिड, इन तीनों के साथ जब हमने मेटल की रिएक्शन कराई तब हमें ये रिएक्टिविटी सीरीज़, ये वाली रिएक्टिविटी सीरीज हमें मिलती है और वो हमें बता देती है कि पोटेशियम और सोडियम हाईली रिएक्टिव है, गोल्ड और सिल्वर लीस्ट रिएक्टिव है और ये वाले जो मेटल है मॉडरेटली रिएक्टिव है। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन टेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको हम डिस्कस करते हैं। What why sodium kept immersed in kerosene oil, तो ये हमने आपको बताया था टू प्रिवेंट एक्सीडेंटल फायर्स, और क्योंकि ये जो है वो वॉलेंटली रिएक्ट करते हैं वाटर के साथ और एयर के साथ। इसके अलावा आयरन की रिएक्शन स्टीम के साथ, ये हमने यहाँ पे लिख दी है। स्टीम मतलब ये गैस होना चाहिए, है ना। तो इससे क्या बनता है, F E three O four plus H two. और कैल्शियम के साथ रिएक्ट होगी, वाटर की रिएक्शन होगी तो ये कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करता है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस निकलती है ना। तो यहाँ पे ये जो है आयरन की रिएक्शन स्टीम यानी एच टू ओ गैस के साथ करानी है आपको, ये जी लिखना ज़रूरी है। अब ये वाला जो क्वेश्चन है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको चा, चार मेटल दिए हुए हैं, ए बी सी और डी, और इनके साथ इनके ऑब्जर्वेशंस दिए हुए हैं। इन ऑब्जर्वेशन से हमें ये पता ना लगाना है which is most reactive metal and what would you observe if B is added to a solution of copper sulphate and arrange the metals A B C D in the order of decreasing reactivity. तो देखो इस ये क्वेश्चन जितना दिखने में हार्ड लग रहा है हार्ड, उतना हार्ड है नहीं। कैसे? यहाँ पे हमें बस दो कंक्लूजन पे पहुँचना है, दो तीन कंक्लूजन पे इन ऑब्जर्वेशन से पहुँचना है कि ये वाला कंक्लूजन हमें कहाँ से मिला, रिएक्टिविटी सीरीज से, जो कि हम जानते हैं ऑलरेडी। रिएक्टिविटी सीरीज हमें रिकॉर्ड से मिल जाती है, ये कंक्लूजन हम ऑलरेडी जानते हैं। एक ही रिएक्शन आयरन सल्फेट से नहीं होती है, कॉपर सल्फेट के साथ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो करता है। इसका मतलब क्या है कि जो मेटल ए है it is more reactive than copper but less reactive than iron. वहीं इसके बी के केस में अगर हम देखें तो ये आयरन के साथ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देता है, मतलब B is more reactive than iron.
बट इट इज़, तो ऑब्वियसली वो कॉपर और एजी से तो ज़्यादा रिएक्टिव होगा ही होगा, क्योंकि ये ऊपर वाली जो रिएक्टिविटी सीरीज़ है इससे हम जानते हैं कि बी जो है वो आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो ऑटोमेटिकली इनसे ज़्यादा रिएक्टिव वो होगा ही। But it is less reactive than zinc, क्योंकि ये जिंक सल्फेट के साथ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो नहीं करता है। इसी तरह मेटल सी के लिए अगर हम देखें तो इस सिल्वर नाइट्रेट के साथ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो करता है, मतलब it is more reactive than silver, तो मतलब ऑब्वियसली वो इन मेटल से तो लेस रिएक्टिव होगा ही होगा। अब हम बात करते हैं डी की, ये किसी के भी साथ रिएक्शन शो नहीं करता, इसका मतलब ये तो डी से भी गया, सिल्वर से भी गया गुजरा है, मतलब जो डी है वो इन चारों में सबसे कम रिएक्टिव है। तो इसका मतलब ये मेटल की रिएक्टिविटी सीरीज़ हमें यहाँ इस तरीके से ये हमें मिल जाएगी। B is more reactive than A, it is more reactive than C and it is more reactive than D. तो ये सब हमें, ये जो क्वेश्चन जित-, जितना दिखने में डिफिकल्ट है उतना एक्चुअल में है नहीं। आपको इन ऑब्जर्वेशंस को पकड़ना होगा और इन ऑब्जर्वेशन को इस फॉर्म में आपको लिखना होगा, ये लिखना आना चाहिए। क्वेश्चन फोर को डिस्कस करते हैं कि जब आयरन की, अ, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन होती है तो एफ ई एस ओ फोर और हाइड्रोजन गैस निकलती है, क्योंकि ये आपने देखा रिएक्टिविटी सीरीज में इनकी पोजीशन हाइड्रोजन से ऊपर है। और इसी तरह जब हम जिंक की रिएक्शन आपको किसने लिखनी है, what would you observe है ना, zinc is added to a solution of iron sulphate. तो जिंक को जब आयरन सल्फेट के साथ हम डिजोल्व करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी, because zinc is more reactive metal than iron, और यहाँ पे हम आयरन को डिस्प्लेस कर देंगे। और जब आयरन की रिएक्शन हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ होती है तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है। ध्यान रखिए एच डाइल्यूट एच सी एल और dilute H two S O four दोनों के साथ सेम रिएक्शन होगी, बस आपको रिएक्शन को बैलेंस करना आना चाहिए। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe our channel. Thank you for watching MSKchemistry.